प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
28 जनवरी बृहस्पतिवार। पहला पाठ इब्रानियों के नाम संत पौलुस का पत्र, अध्याय 10, पद संख्या 19 से 25 तक। भाइयों, यीशु का रक्त हमें निर्भय होकर मंदिर गर्भ में प्रवेश करने का आश्वासन देता है। उन्होंने हमारे लिए एक नवीन तथा जीवन मार्ग खोल दिया है, जो उनके शरीर रूपी पर्दे से होकर जाता है। अब हमें एक महान पुरोहित प्राप्त है, जो ईश्वर के घराने पर नियुक्त किए गए हैं। इसलिए हम अपने हृदय को पाप के दोष से मुक्त कर और अपने शरीर को स्वच्छ जल से धोकर निष्कपट हृदय से तथा परिपूर्ण विश्वास के साथ ईश्वर के पास चलें। हम अपने भरोसे का साक्ष्य देने में अटल एवं दृढ़ बने रहें, क्योंकि जिसने हमें वचन दिया है वह सत्य प्रतिज्ञ है। हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम किस प्रकार भातृ प्रेम तथा परोपकार के लिए एक दूसरे को प्रोत्साहित कर सकते हैं। हम भाइयों की सभा से अलग न रहें, जैसा कि कुछ लोग किया करते हैं, बल्कि हम एक दूसरे को ढाढ़स बंधाएं। जब हम उस दिन को निकट आते देखते हैं तो ऐसा करना और भी आवश्यक हो जाता है। यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चार वाक्य 21 से 25 तक। यीशु ने लोगों से कहा, क्या लोग दीपक इसलिए जलाते हैं कि उसे पैमाने अथवा पलंग के नीचे रखें?
क्या वे उसे दीवट पर नहीं रखते? ऐसा कुछ भी छिपा हुआ नहीं है जो प्रकट नहीं किया जाएगा, और कुछ भी गुप्त नहीं है जो प्रकाश में नहीं लाया जाएगा। जिसके सुनने के कान हों वह सुन लें। यीशु ने उनसे कहा, ध्यान से मेरी बात सुनो। जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा, और सच पूछो तो तुम्हें उससे भी अधिक दिया जाएगा, क्योंकि जिसके पास कुछ है उसी को और दिया जाएगा, और जिसके पास कुछ नहीं है उसे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम एक महान संत का पर्व मनाते हैं। उनका नाम है संत थॉमस अक्वाइनस। संत थॉमस अक्वाइनस कलीसिया के सबसे महान ईश शास्त्री हैं। उनका जन्म तेरहवीं सदी में इटली में हुआ था, राज परिवार में। वास्तव में वे सम्राट के रिश्तेदार थे। बचपन से ही भक्ति विश्वास में काफ़ी आगे थे और 18 साल की उम्र में उन्होंने अपने परिवार के लोगों से कहा कि मैं मठवासी जीवन जीना चाहता हूँ, मैं एक पुरोहित बनना चाहता हूँ। लेकिन परिवार के लोग इसके लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने उसको अपने ही घर पे बंदी बना के रखा, 2 साल तक बंदी बना के रखा। लेकिन उसकी बहन ने उसको एक बाइबल और दर्शन शास्त्र की कुछ किताबें दी। घर पे पड़े पड़े थॉमस ने 2 साल तक लगातार बाइबल का अध्ययन किया और दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया। 2 साल के बाद जब वो बाहर आए 20 साल की उम्र में, तो अपने निर्णय में और ज़्यादा दृढ़ होकर बाहर आए, अपनी पढ़ाई को जारी रखे। उन्होंने इस शास्त्र में डॉक्टरेट किए। उसके बाद पेरिस में पढ़ाने लगे। उनकी शिक्षा में, उनके व्याख्यान में इतनी स्पष्टता थी कि सभी लोग थॉमस को सुनना चाहते थे। साफ स्पष्ट शिक्षाएँ। उन्होंने करीब 60 ग्रंथ लिखे हैं और 49 साल की उम्र में उनका देहांत हुआ। इतने कम उम्र में उन्होंने कलीसिया के लिए इस शास्त्र के क्षेत्र में बहुत बड़ा काम किया। आज वो कलीसिया के सबसे महान ईश शास्त्री हैं और एक महान खंबे की तरह खड़े हैं। संत थॉमस अक्वाइनस हमारे लिए एक बहुत सुंदर उदाहरण है प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए, गहरे मनन चिंतन के लिए, अपने विश्वास को गंभीरतापूर्वक लेने के लिए, उसमें आगे बढ़ने के लिए।
परिश्रम के लिए, मेहनत के लिए, चिंतन के लिए एक महान आदर्श है, उदाहरण है। आज के पहले पाठ में हमने इब्रानियों के पत्र से सुना, संत पौलुस हमें बताते हैं कि प्रभु यीशु के द्वारा हमें जीवन का एक नया मार्ग मिला है। वो लिखते हैं, उन्होंने हमारे लिए एक नवीन तथा जीवंत मार्ग खोल दिया जो उनके शरीर रूपी पर्दे से होकर जाता है। अब हमें एक महान पुरोहित प्राप्त हैं, इसलिए हम अपने हृदय को पाप के दोष से मुक्त कर और अपने शरीर को स्वच्छ जल से धोकर निष्कपट हृदय से तथा परिपूर्ण विश्वास के साथ ईश्वर के पास चलें। मेरे प्रिय भाई और बहनों, जिनको यीशु मिला है उनको एक नया मार्ग मिला है। प्रभु यीशु पर विश्वास के द्वारा हम स्वच्छ हो जाते हैं, हमारा हृदय शुद्ध हो जाता है, हमारे इरादे शुद्ध हो जाते हैं, हम अंदर से पवित्र हो जाते हैं, हम अंदर से ईश्वर के प्रति लगाव में बढ़ते हैं। प्रभु यीशु पर विश्वास हमें स्वतंत्र करता है, हमारे मन और हृदय को आलोकित करता है, हमें ईश्वर के साथ बड़े धैर्य के साथ, भरोसे के साथ रिश्ता जोड़ने के लिए सामर्थ्य देता है। पिछले 25-26 वर्षों से मैं आश्रम में सेवा कार्य कर रहा हूं सुसमाचार का, और मैंने देखा हजारों लोगों के जीवन में कैसे परिवर्तन आया है। वचन पर विश्वास करने से, यीशु पर विश्वास करने से कैसे लोग शुद्ध किए जाते हैं, पवित्र किए जाते हैं, स्वतंत्र किए जाते हैं, कैसे लोग ईश्वर से बहुत गहराई से जुड़ जाते हैं, कैसे लोग प्रार्थना में गहरे हो जाते हैं और एक बहुत ही सुंदर जीवन जीने लगते हैं। यीशु के द्वारा, यीशु के वचनों के द्वारा हमें सचमुच एक नया मार्ग मिलता है। वो हमें स्वतंत्र करता है, हमें आज़ाद करता है। आगे संत पौलुस कहते हैं कि हम अपने भरोसे का साक्ष्य देने में अटल एवं दृढ़ बने रहें, क्योंकि जिसने हमें वचन दिया है वो सत्य प्रतिज्ञ है। पौलुस कहते हैं इतना गहरा अनुभव हमें प्राप्त है, उसके लिए साक्ष्य देना हमारा परम कर्तव्य है। आगे पौलुस कहेंगे, प्रेम के द्वारा, परोपकार के द्वारा उसका साक्षी बनना ये हमारा कर्तव्य है। और आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु हमें बताते हैं, क्या लोग दीपक इसलिए जलाते हैं कि उसे पैमाने अथवा पलंग के नीचे रखें? क्या वे उसे दीवट पर नहीं रखते? मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 5 उसके वाक्य 14 में प्रभु यीशु कहते हैं, तुम संसार की ज्योति हो, तुम संसार की ज्योति हो। हर विश्वासी ज्योति बनने के लिए बुलाया गया है। हर विश्वासी के अंदर ईश्वर ने अपने पुत्र का ज्ञान दिया है और पवित्र आत्मा का प्रकाश रखा है।
उसको दीवट पर रखा जाना चाहिए। प्रभु ने हमें जो दिया है वो अपने लिए नहीं है, वो संसार के लिए है। यीशु ने स्वयं कहा कि मैं संसार की ज्योति हूँ। यीशु स्वयं संसार की ज्योति बने और जलकर समाप्त हुए। एक विश्वासी को भी संसार की ज्योति बनकर जलकर समाप्त होना है। एक दीपक का उदाहरण लीजिए, उसको ज्योति देने के लिए जलना पड़ता है। हर विश्वासी को जलना पड़ता है और उस ज्योति को अपने तक सीमित नहीं रखना होता है, उसको बांटना होता है। कहा जाता है प्रेम देने से बढ़ता है, शांति देने से बढ़ती है, ज्ञान देने से बढ़ता है। उसी तरह विश्वास भी देने से बढ़ता है, विश्वास भी बांटने से बढ़ता है। हम जितना विश्वास को बांटेंगे उतना ज़्यादा हमारे अंदर विश्वास की वृद्धि होगी। पिछले 25-26 सालों से मैंने ये अनुभव किया है कि मैंने देखा है कि जितना मैं बांटता हूं उतना मैं विश्वास में बढ़ता हूं, जितना मैं आपको वचन सुनाता हूं उतना मैं कृपा में बढ़ता हूं। कई विश्वासियों को मैंने देखा है जो ईश्वर से कृपाएँ प्राप्त किए हैं, प्रभु से अनुग्रह प्राप्त किया है, लेकिन अपने में सिमटे हुए हैं, अपने तक सीमित रखते हैं, उसको बांटने के लिए तत्पर नहीं रहते हैं, उनके अंदर उत्साह की कमी है, इसीलिए उनका विश्वास घट जाता है। प्रभु यीशु ने आज के सुसमाचार में कहा है, ध्यान से मेरी बात सुनो, जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। प्रभु कहते हैं ध्यान से मेरी बात सुनो, जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। जितना हम दूसरों को देते हैं उसके अनुसार प्रभु हमें भी प्रदान करते हैं। प्रभु की कृपाएँ हमें इसलिए दी जाती हैं ताकि हम उसको बांटें। हर क्षेत्र में धन हो, ज्ञान हो, प्रतिभाएँ हो, कुछ भी हो, जब हम बांटने लगते हैं प्रभु हमें और प्रदान करते हैं। इस सत्य को भूलना नहीं, देने वाले प्रभु हैं, देने वाले ईश्वर हैं। वो देने वाला तभी हमें प्रदान करेगा जब हम दूसरों को देते हैं, बांटने के लिए तैयार हो जाते हैं। मैं एक गीजर का उदाहरण देता हूं। पानी गर्म करने की मशीन, उसके नीचे टैप रहता है, टोटी रहती है। जब आप टोटी खोलते हैं गर्म पानी बहता है, और जैसे ही गर्म पानी बहता है ऊपर से ठंडा पानी उस गीजर की ओर बहता है। प्रक्रिया है।
इसी तरह जैसे हम दूसरों की ओर बहाते हैं, वैसे प्रभु की कृपाएँ हमारी ओर बहने लगती हैं। जैसे हम दूसरों के साथ कृपाएँ बांटते हैं, विश्वास बांटते हैं, ज्ञान बांटते हैं, धन बांटते हैं, वैसे प्रभु हमें भी देंगे। तो विश्वास देने से बढ़ता है। हर विश्वासी का परम कर्तव्य है ईश्वर के द्वारा दिए गए सारी कृपाओं को, विशेष करके वरदानों को, ज्ञान को, विश्वास को बांटें। प्रभु आगे कहते हैं कि जिसके पास कुछ है उसी को और भी दिया जाएगा, और जिसके पास कुछ नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। प्रभु ने हम मनुष्यों को जो भी कृपाएँ दी हैं, वे सारी कृपाएँ बांटने, आदान प्रदान के लिए दिया गया है। जितना हम उदार बनेंगे उतना प्रभु हमारे प्रति भी उदार बनेंगे, वरना हमारे पास जो है वो भी ले लिया जाएगा। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज जब हम इस महान संत थॉमस का पर्व मनाते हैं, प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु जिस तरह इतने बड़े कुलीन और राज परिवार के होने के बावजूद थॉमस ने अपने आप को तेरे लिए, तेरे राज्य के लिए, विश्वास के लिए अर्पित किया, उसी तरह हम भी तेरे लिए अर्पित करने के लिए कृपा प्रदान कर। हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु जिस तरह हमने पाया है उसी तरह हम दूसरों को देने के लिए तत्पर बने। अपनी आंखें बंद कीजिए, हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं सुंदर समय के लिए, महान संत थॉमस के वरदान के लिए, ईश शास्त्र के वरदान के लिए, ईश्वरीय ज्ञान के लिए धन्यवाद देते हैं हमारे विश्वास के लिए। तूने हमें आज प्रोत्साहित किया है और कहा है कि हमें ज्योति बनना है, हमें दूसरों के लिए ज्योति बनना है, दूसरों के लिए प्रकाश के माध्यम बनना है। प्रभु यीशु हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, हमारे स्वार्थ को मिटा दे, हमें अधिक उदार बना दे, हमें दूसरों के प्रति कृ-, दयावान बना दे। जो कृपाएं तूने हमें प्रदान की हैं उसको बांटने के लिए तत्पर बना दे, उदार बना दे। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद दीजिए। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए अनुग्रह का कारण बने। प्रभु यीशु, उनके जीवन में तेरी उपस्थिति वे महसूस करें। जो कुछ वे करें, जहाँ कहीं भी वे जाएं, वहाँ पर तेरे आत्मा का सानिध्य वे महसूस करें। हर तरह के डर से बचे रहें, हर तरह के रोग से बचे रहें। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।